इस वीडियो में मैं आपको dwarka expressway के पैकेज फोर के बारे में बताने वाला हूँ। पैकेज फोर का ये इंटरसेक्शन जो आप देख रहे हैं, ये वाला जो रास्ता है ये पुराना वाला अलाइनमेंट है पटौदी रोड का, और ये जो रास्ता है ये dwarka expressway है। यहाँ पे ये वाला जो आप सेक्शन देख रहे हैं, इस सेक्शन में ब्लैक टॉप का काम नहीं हुआ था। एलिवेटेड रास्ते में जो विंग लगा था उसमें ब्लैक टॉप नहीं हुआ था। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि क्या वो रास्ते पे विंग लग गया और लगने के बाद क्या वो ब्लैक टॉप हुआ या नहीं हुआ, ये आपको दिखाऊंगा। इसके अलावा यहाँ पे एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है। यहाँ से मैं आपको ड्रोन शॉट जो है पूरे न्यू गुड़गांव का पहले इस तरफ का ड्रोन शॉट दिखाऊंगा, जिससे आपको समझ में आएगा कि न्यू गुड़गांव की तरफ में आबादी कितनी है। उसके बाद जब मैं इधर राइट टर्न की तरफ टर्न करूंगा, मतलब जब मैं पटौदी रोड वाले इंटरसेक्शन से dwarka expressway के एलिवेटेड फ्लाईओवर के पास से जब मैं दिल्ली की तरफ फेस करूंगा, तो यहाँ पे एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है जो आपको दिखेगा। इस वीडियो में मैं आपको यहाँ से नीचे जो रैंप है यहाँ से नीचे उतरूंगा और यहाँ पे जो हाई टेंशन वायर्स और टावर्स हैं उसके पास तक लेकर जाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो आप मुझे बताइएगा, फिर यहाँ से मैं आपको आगे लेकर ये जो बसई का रेल ओवर ब्रिज है यहाँ पे, जहाँ यहाँ सेक्टर 88B आता है और यहाँ पे सेक्टर 37D आता है, तो अगर आपको सेकंड वीडियो भी देखना है इसका तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, फिर मैं सेकंड वीडियो भी इसका बनाकर दिखा दूंगा। इस वीडियो को मैं यहाँ से इस डायरेक्शन में मूव करूंगा सेक्टर 88A और सेक्टर 37D के पास, और यहाँ पे कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुए हैं वो आपको दिखाऊंगा। आने, आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा आपको लोकेशन समझा देता हूँ। ये सेक्टर 88A है, ये सेक्टर 37D है। ये जो आप पूरा एरिया देख रहे हैं यहाँ पे ही ग्लोबल सिटी आएगा, तो इसका भी व्यू मैं आपको रात को दिखा दूंगा कि कैसा आज दिखता है और जब ग्लोबल सिटी बन जाएगा तो कैसा होगा, ये आप इमेजिन कर सकते हैं। ये वाला जो आप सेक्टर देख रहे हैं ये सेक्टर 88 है। इस इंटरसेक्शन से अगर आप इस डायरेक्शन में मूव करेंगे न्यू गुड़गांव की तरफ तो यहाँ पे ट्रम्पेट फ्लाईओवर आ जाता है इस पोर्शन में। तो ये पूरा व्यू भी आपको दिखा दूंगा कि रात को ये कैसा लगता है। इस डायरेक्शन से अगर आप यहाँ पे मूव करते हैं पटौदी रोड से, तो यहाँ से आप मानेसर जा सकते हैं। और dwarka expressway के इस तरफ अगर आप इस अलाइनमेंट में मूव करते हैं सेक्टर 36B और सेक्टर 37D के बीच वाले रास्ते में, जो पुराना वाला अलाइनमेंट है पटौदी रोड का, वहाँ से अगर आप मूव करते हैं तो इस डायरेक्शन से मूव करने के बाद जब आप यहाँ पे पहुँचेंगे, ये उमंग भारद्वाज चौक है, यहाँ से भी आप dwarka expressway की तरफ जा सकते हैं, जहाँ पे सेक्टर 102, सेक्टर 101, सेक्टर 104 और सेक्टर 102 ए का इंटरसेक्शन आ जाता है। हालांकि फ्लाईओवर ये सब बन चुका है, लेकिन यहाँ पे काम चल रहा है, जिसकी वजह से आप इस सेक्शन को क्रॉस करके dwarka expressway की तरफ फिलहाल अभी नहीं जा पाएंगे। जब ये रास्ता खुलेगा तो उसके बारे में आपको सबसे पहले बताऊंगा। इस पर वर्क कर रहा हूँ मैं, फॉलोअप कर रहा हूँ मैं।
आप सबने मुझे मेरे रियल एस्टेट बिजनेस में पूरी तरह से सपोर्ट किया है। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सारे व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स का यहाँ के रेसिडेंट्स का, यहाँ के इन्वेस्टर्स का, मेरे वेल विशर्स का, सारे चैनल पार्टनर्स का जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं और जो अब तक नहीं जुड़े हैं, उन सबको thank you कहना चाहूँगा कि उन्होंने मेरे काम करने के तरीके पे, मेरी काबिलियत पे और मेरे मार्केट रिसर्च पे पूरा भरोसा जताया है और मुझे अपने सपनों का घर चुनने के लिए या फिर कमर्शियल प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए माध्यम बनाया है। मेरी हमेशा से ये कोशिश रहती है कि वैसी सारी जानकारी जो मैं सोशल मीडिया पे या पब्लिकली नहीं बोल पाता हूँ कई बार, वैसी सारी जानकारी मैं उन होम बायर्स या इन्वेस्टर्स के साथ शेयर करता हूँ जो मुझसे मिलने पर्सनली मेरे ऑफिस आते हैं। ये कुछ ऐसी जानकारी है जो आपको किसी भी गलत प्रोजेक्ट में, चाहे वो रेसिडेंशियल हो या कमर्शियल, निवेश करने से बचाएगा। क्योंकि अब मैं भी रियल स्टेट रिसर्च, ट्रांजैक्शन और कंसल्टेंसी में हूँ। ठीक इसी तरीके से जैसे आपने मुझे बहुत सारे रेफरेंसेस दिए हैं और मैं आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा हूँ, ठीक इसी तरीके से आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। मैं फ्यूचर में भी आपकी सारी उम्मीदों पे खरा ही उतरूंगा। इस पूरे एरिया का मुझे चप्पा चप्पा पता है। यहाँ के जितने भी कमर्शियल और रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं, मुझे उनके इन एंड आउट पता है। उनके एक एक पॉजिटिव, उनके सारे नेगेटिव्स भी मुझे पता है, जो आपको कोई और नहीं बताएगा। अगर आप भी यहाँ इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं या घर लेना चाहते हैं तो आप भी मुझे मेरे ऑफिस आकर मिल सकते हैं। नीचे मेरा डायरेक्ट नंबर दिया हुआ है। मैं और मेरी पूरी टीम आपको एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में सपोर्ट करेंगे। कुछ भी खरीदने से पहले मुझसे मिलिएगा ज़रूर। मैं आपको किसी भी गलत प्रोजेक्ट में निवेश करने से बचा सकता हूँ। मुझे बहुत सारे रियल स्टेट के लोग भी मिलते हैं जो कि अच्छे और साफ नीयत के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है। मेरे मन में उन अच्छे काम करने वालों के लिए रिस्पेक्ट है। जो रियल स्टेट को लॉन्ग टर्म विजन के साथ अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए मेरे पास एक राइट प्लेटफॉर्म है। आप आइए और मुझसे मिलिए। आइए वीडियो देखते हैं।
देखिए, इस समय मैं आपको दो अलग अलग चीज़ें दिखाऊंगा यहाँ पे। एक तो सामने आप देखिए यहाँ पे, इस समय मैं अगर दिल्ली की तरफ से ड्राइव करके आ रहा हूँ और पटौदी रोड के इंटरसेक्शन जो dwarka expressway के साथ है, मैं ठीक उसके ऊपर हूँ। लेफ्ट राइट में यहाँ पे आपको फ्लाईओवर फंक्शनल दिख रही होंगी। अभी मैं आपको दो बिल्कुल ड्रास्टिक चेंज दिखाने वाला हूँ यहाँ पे, देख के आपका दिल खुश हो जाएगा। तो सामने आपको जो हाई राइज अपार्टमेंट्स दिख रहे हैं इस तरफ, जितनी भी आपको लाइट्स वाइट्स जली हुई दिख रही है, ये सारा राइट हैंड साइड वाला न्यू गुड़गांव है। और जहाँ पे आपको कोई भी लाइट जली हुई नहीं दिख रही है, बिल्कुल स्क्रीन के बीचों बीच देखिए, नीचे से मैं आगे तक दिखाता हूँ। देखिए ये जहाँ नीचे लाइट लगी हुई है, यहाँ पे ब्लैक टॉप का काम बचा हुआ था, विंग्स लगाने के बाद उसको ब्लैक टॉप कर दिया गया है। अब यहाँ नीचे जो है वो एक्सपेंशन जॉइंट का काम यहाँ चल रहा है। तो एक्सपेंशन जॉइंट आपको यहाँ पे इतना अंधेरा है कि आपको फ्लाईओवर के लेफ्ट और राइट कुछ भी नहीं दिख रहा होगा, सिर्फ गाड़ियाँ नीचे जाते हुए दिख रही होंगी। जो राइट हैंड साइड यानी कि इस तरफ गाड़ियाँ जा रही हैं, ये यहाँ से पटौदी रोड लेते हुए, ये पुराना इंटरसेक्शन है पटौदी रोड का, यहाँ से लेते हुए सेक्टर 95 की तरफ जा रही है। देखिए यहाँ ये जो पूरा आपको हिस्सा जलता हुआ दिख रहा है लाइट, ये पूरा न्यू गुड़गांव है इस तरफ। देखिए एक बार मैं आपको ऐसे दिखा देता हूँ वाइड एंगल से।
और यहाँ नीचे जो आपको गाड़ियाँ दिख रही हैं, ये वाली, ये पटौदी रोड वाले इंटरसेक्शन से ट्रम्पेट फ्लाईओवर के इंटरसेक्शन के पास जा रही है, जहाँ पे मैं खड़ा हूँ इस वक्त। इस जगह पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो वो सेक्टर 36 बी है। Right hand side top corner देखेंगे आप तो वो सेक्टर 88 है। और नीचे की तरफ अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में बॉटम कॉर्नर देखते हैं तो वो सेक्टर 37 डी है। और नीचे के साइड अगर आप राइट हैंड साइड में देखते हैं तो वो सेक्टर 88 ए है। यहाँ से जैसे मैं कैमरे को ऊपर की तरफ मूव करूँगा इस सेक्शन में, तो यहाँ से मैं आगे जाऊँगा तो ट्रम्पेट फ्लाईओवर वाला इंटरसेक्शन आ जाता है, जहाँ पे सेक्टर 84, सेक्टर 88, सेक्टर 36 ए उसका इंटरसेक्शन आ जाता है। और फिर ट्रम्पेट फ्लाईओवर की तरफ से आप अपने डेस्टिनेशन पे जा सकते हैं, यानी क्लोवरलीफ फ्लाईओवर की तरफ जा सकते हैं। ये जो यहाँ पे आप हाई राइज अपार्टमेंट देख रहे हैं, ये वाली स्क्रीन के बीचों बीच देखिएगा, मैं अभी जूम करने वाला हूँ। ये जो आप हाई राइज अपार्टमेंट देख रहे हैं ये सेक्टर 36 ए है। यहाँ पे इसी से अगर हम और आगे चले जाएंगे तो क्लोवरलीफ फ्लाईओवर आ जाएगा। यहाँ पे ये वाला जो आप इंटरसेक्शन देख रहे हैं, आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये वाला जो आप इंटरसेक्शन देख रहे हैं, जो आपको कमर्शियल स्पेस सा दिख रहा है, रेडी टू मूव इन सा, वो सेक्टर 84 है। और जो आपको ऊपर रेड लाइट्स दिख रहे हैं फ्लैट्स के ऊपर देखिएगा बिल्कुल छत पे, वो सारा सेक्टर 84 है यहाँ पे। और उसके पीछे जो स्क्रीन के बीचों बीच आप देखिएगा, स्क्रीन के बीचों बीच जो अब आपको दिख रहा है वो 83 है सेक्टर, और 83 और 84 के बीच में सेक्टर 82 है वहाँ पे। और इस तरफ जो है ये जो आपको लाइट जली हुई दिख रही है नीचे रोड में, यहाँ से अगर आप इस डायरेक्शन में मूव करते हैं आगे की तरफ तो आप यहाँ से मानेसर भी चले जाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको जूम करके ये सब दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि कितने जो यहाँ पे रेसिडेंट्स हैं लोग रह रहे हैं। ऐसे ही कुछ नज़ारा आपको dwarka expressway के पास भी मिलेगा, जो दिल्ली के पास वाला एरिया है, बट वहाँ पे ड्रोन नहीं उड़ा सकता हूँ मैं। तो यहाँ पे आप पहले ये नज़ारा देखिए पूरा, फिर मैं आपको एक बहुत पॉजिटिव चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये देखिए, ये जितना आप देख रहे हैं यहाँ पे, इन सब में जो रेसिडेंट्स हैं वो ऑलरेडी मूव कर चुके हैं। यहाँ पे ये जो आपको रास्ता दिख रहा है, देखिए मैं यहाँ पे राइट हैंड साइड वाला जो ट्रैफिक दिख रहा है ये पटौदी रोड की तरफ से dwarka expressway की तरफ आ रहे हैं। और यहाँ से फिर मैं आपको ऊपर की तरफ दिखाता हूँ, ये पूरा रास्ता आगे चले जाता है। और इस तरफ भी अगर आप देखें तो ये सेक्टर 88 ए है यहाँ पर।
देखिए ये सारा जो है वो सेक्टर 88 ए है। थोड़ा और ऊपर भी अगर चाहूँ तो मैं यहाँ पे करके आपको दिखा सकता हूँ। अब जब मैं टर्न करूँगा, अभी तो आप दिल्ली से गुड़गांव की तरफ देख रहे हैं सारा कुछ, ये सारा गुड़गांव वाला पोर्शन है। जब मैं यहाँ से टर्न करके आपको दिल्ली की तरफ दिखाऊंगा तो एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट होने वाला है यहाँ पे। अब यहाँ पे पूरा अंधेरा हो रहा है। ये सेक्टर 88 बी है और अगर आप यहाँ देखें तो आपको पूरा अंधेरा सा दिखेगा। मतलब जो रोशनी आपको यहाँ पे दिखी थी हाई राइज अपार्टमेंट्स में इस तरफ जगमगाती हुई, वो चीज़ आपको यहाँ पे नहीं दिखेगी। यहाँ पे देखिए सिर्फ दो चार अपार्टमेंट्स हैं जिसमें लाइट जल रही है। जैसे ये वाला अपार्टमेंट आपको दिख रहा है सेक्टर 88 ए में, इसमें भी काफ़ी सारी फैमिलीज मूव हो गई है। लाइट से आपको अंदाज़ा हो गया होगा। यहाँ पे भी देखिए। अब जो है मैं आपको दिल्ली की तरफ दिखाता हूँ मूव करके। ऐसे मूव करूँ या पहले ड्रोन को इधर ले जाता हूँ और इस तरफ से मूव करता हूँ। देखिए अभी आप फिर से ट्रम्पेट फ्लाईओवर की तरफ यहाँ से व्यू कर रहे हैं। ये ट्रम्पेट फ्लाईओवर का व्यू है आगे, स्क्रीन के बीचों बीच आगे ट्रम्पेट फ्लाईओवर आता है। यहाँ से मैं लेफ्ट की तरफ ले रहा हूँ। ये सेक्टर 36, जो लाइट आपको आगे जली हुई दिख रही है वो सेक्टर 36 ए है, जो पूरा अंधेरा सा दिख रहा है अभी। इस वीडियो को मैं अपने पास रखूँगा क्योंकि जब ग्लोबल सिटी पूरा बन जाएगा तो इस वीडियो को और ग्लोबल सिटी वाले वीडियो को जब बना हुआ होगा तो उन दोनों को कंपेयर करके यहाँ पे डालूंगा। तो यहाँ पे जितना आपको अंधेरा दिख रहा है, ये हज़ार एकड़ का ये जो पूरा अंधेरा सा आपको पूरा दिख रहा है, यहीं पे ग्लोबल सिटी आना है। तो जो आज आपको बिल्कुल अंधेरा सा दिख रहा है ये ग्लोबल सिटी आएगा इस पूरे सेक्शन में। फिर ये रास्ता आ जाता है, यहाँ इस रास्ते से अगर आप स्ट्रेट जाएंगे आगे तो उमंग भारद्वाज चौक आ जाएगा, जहाँ से आप राइट लेकर हीरो होंडा चौक की तरफ भी जा सकते हैं, और लेफ्ट लेंगे तो आप बसई वाला फ्लाईओवर लेते हुए जो न्यूली क्रिएट हुआ है उस फ्लाईओवर को लेते हुए आप फ्लाईओवर को आरओबी को क्रॉस करते हुए आप सेक्टर 102, 102 ए, सेक्टर 104 और सेक्टर 101 के पास चले जाएंगे। ये जो पूरा सेक्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे रोड के लेफ्ट हैंड साइड में, ये पूरा सेक्शन सेक्टर 37 डी है ये पूरा। अभी ये भी आपको काफ़ी अंधेरा सा दिख रहा होगा। यहाँ पे भी आप, अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो देखिए सेक्टर 37 सी और सेक्टर 37 डी में भी फैमिलीज़ कितनी सारी मूव कर गई हैं। ये रात को मैं बनाया इसलिए है कि आपको दिखा सकूं। पटौदी रोड वाले इंटरसेक्शन से जो पुराना वाला अलाइनमेंट है वहाँ से मैं दिल्ली की तरफ फेस करूँगा, और जब दिल्ली की तरफ फेस करूँगा तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो स्ट्रीट लाइट्स है dwarka expressway के, उसको फंक्शनल कर दिया गया है। ये देखिए फ्लाईओवर, सर्विस फ्लाईओवर में भी गाड़ी चल रही है। ये जो गाड़ी नीचे आपको दिख रही है सर्विस फ्लाईओवर पे चल रही है। पहले मैं आपको यहाँ वाला सेक्शन दिखाऊं। अभी मैं गुड़गांव की तरफ फेस कर रहा हूँ, इसी पॉइंट पे मैं नीचे में खड़ा हुआ हूँ। देखिए गुड़गांव की तरफ से मैं पहले आपको दिखा रहा हूँ ट्रम्पेट फ्लाईओवर की तरफ, पूरा अंधेरा आपको दिख रहा है और आगे आपको हाई राइज अपार्टमेंट्स जली हुई दिख रही है। अब यहाँ से मैं वापस फेस करता हूँ दिल्ली की तरफ, यानी कि जो पटौदी वाला इंटरसेक्शन है, पटौदी रोड वाला इंटरसेक्शन, वहाँ से मैं अब दिल्ली की तरफ मूव करूँगा और दिल्ली की तरफ मूव करके मैं यहाँ से आप, आपको गुड़गांव से दिल्ली की तरफ फेस कर रहा हूँ और वहाँ पे दिखाऊंगा। लेफ्ट साइड में अगर आप देखें तो सर्विस फ्लाईओवर्स यहाँ पे फंक्शनल हो गए हैं, जिसमें गाड़ी का मूवमेंट आपको दिख जाएगा। राइट हैंड साइड में अगर आप देखेंगे तो राइट हैंड साइड में भी सर्विस फ्लाईओवर को खोल दिया गया है पब्लिक के लिए। अब यहाँ से अगर मैं आपको आगे की तरफ दिखाऊं तो देखिए ये स्ट्रीट लाइट्स यहाँ पे लगा दिया गया है। अभी मैं आपको नीचे से भी दिखा दूंगा, पहले मैं आपको ऊपर से दिखा दूँ। ये जितना सेक्शन आप देख रहे हैं यहाँ से लेकर आगे जो रेल ओवर ब्रिज आता है वहाँ तक, ये देखिए ये पूरा पोर्शन यहाँ तक जो है स्ट्रीट लाइट को फंक्शनल कर दिया गया है। इस समय जो आप लेफ्ट हैंड साइड देख रहे हैं यहाँ पे ये सेक्टर 88B है और सामने वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है अंधेरा सा, यानी कि ये वाला सेक्शन, ये सेक्टर 88A है। और ये जो आप सेक्टर देख रहे हैं बिल्कुल अंधेरा सा, अगर मैं दिल्ली की तरफ फेस कर रहा हूँ यहाँ से, तो ये सेक्टर 37D है। इसमें स्क्रीन के बीचों बीच देखिएगा, यहाँ पे आपको रोशनी से दिख रही होगी। मैंने आपसे कुछ दिन पहले पूछा था कि dwarka expressway का जो सेकंड पेट्रोल पंप है वो कहाँ पे खुला है, तो जो सेकंड पेट्रोल पंप है dwarka expressway का वो फंक्शनल हो गया है सेक्टर 37D में, बिल्कुल इस पॉइंट में स्क्रीन के बीचों बीच जो आपको दिख रहा है ये फंक्शनल पेट्रोल पंप है यहाँ पे। तो एक पॉजिटिव चीज़ तो ये। दूसरी, यहाँ का जो स्ट्रीट लाइट है dwarka expressway का, इसको यहाँ पे फंक्शनल कर दिया गया है और यहाँ पे लेन मार्किंग भी पूरी कर दी गई है। ये देखिए, यहाँ से अब मैं आपको दिल्ली की तरफ दिखाऊं, यानी यहाँ से मैं अगर फेस कर रहा हूँ सेक्टर 88A और B के तरफ से मैं फेस कर रहा हूँ सेक्टर 99 की तरफ, और मैं आपको थोड़ा सा और आगे लेकर भी जाता हूँ कि आपको वो व्यू मिल जाए कि कैसा दिख रहा है वहाँ से। देखिए, जहाँ पे अंधेरा हो जाता है आगे, वहाँ पे बसई का रेल ओवर ब्रिज है, उस ब्रिज में अभी काम चल रहा है, उस ब्रिज को भी, ब्रिज के जो फ्लाईओवर्स हैं उस पर अभी काम चल रहा है, बसई के रेल ओवर ब्रिज को जो एनएचआई बना रही है। जब वो कंप्लीट हो जाएगा तो भी मैं उसका वीडियो बनाकर आपको दिखाऊंगा। फिलहाल अभी काम चल रहा है, आपको ऑलरेडी मैंने पिछले वीडियोस में वहाँ का अपडेट दिया था। अब ये जो पूरा पोर्शन, ये तो आपने ऊपर से देख लिया, अब मैं यही पोर्शन आपको नीचे से भी दिखाता हूँ। ड्रोन को नीचे ले आता हूँ और नीचे से आपको दिखाता हूँ स्ट्रीट लाइट लगने के बाद नीचे से कैसा लुक एंड फील आ रहा है। ये जो पूरा रास्ता है बिल्कुल खाली है, मैं अकेला हूँ यहाँ पे और ज़बरदस्त एंजॉय कर रहा हूँ इस व्यू को। ये रास्ता जो है मेन एलिवेटेड वाला, ये अभी पब्लिक के लिए ओपन नहीं हुआ है, तो विदाउट परमिशन यहाँ पे आने की कोशिश ना करें, क्योंकि अभी लोड टेस्टिंग ये सब भी होना है कई जगह, तो आपको प्रॉब्लम आ सकता है।
तो यहाँ देखिए मैं बिल्कुल रोड के बीचों बीच हूँ, ये बीच वाला मीडियन है यहाँ पे। और यहाँ से मैं आपको पहले पीछे की तरफ ले जाता हूँ, पहले मैं आपको अंधेरे की तरफ ले जाता हूँ और फिर अंधेरे से हम उजाले वाले साइड में आएंगे। ये देखिए ऐसा सा कुछ व्यू होगा। यहाँ पे जो राइट हैंड साइड वाला फ्लाईओवर है, वो राइट हैंड साइड वाला जो फ्लाईओवर है वहाँ से आप दिल्ली से गुड़गांव की तरफ अगर आ रहे हैं तो उस तरफ से आएंगे, और लेफ्ट हैंड साइड वाला जो फ्लाईओवर है अगर आप गुड़गांव से दिल्ली की तरफ जाएंगे तो उस फ्लाईओवर से आएंगे। तो आप देखिए यहाँ से आपको पहले पीछे का भी व्यू दे देता हूँ। देखिए यहाँ पे पूरा अंधेरा है, नीचे अगर आपको दिखाऊँ तो देखिए ब्लैक टॉप हो चुका है जिस सेक्शन में विंग लगाया गया था। अब इसमें क्योरिंग का काम चल रहा है। दूसरे तरफ वाला सेक्शन तो आपको दिखेगा नहीं, इतना अंधेरा है। ये ट्रम्पेट फ्लाईओवर की तरफ मैं फेस कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर इस बोर्ड की तरफ मैं आपको दिखाऊँ, देखिए इसमें लिखा है कि जो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे है वो यहीं से उसका रास्ता है। अब मैं यहाँ से ड्रोन को चेंज कर देता हूँ उसका डायरेक्शन, और मैं यहाँ से अंधेरे वाले सेक्शन से दिल्ली वाले सेक्शन की तरफ फेस करता हूँ। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा लाइट मैं मैनेज कर देता हूँ कि आपको क्लियरली दिखे। लाइट थोड़ा डिम कर दिया है मैंने कि आपको स्ट्रीट लाइट्स प्रॉपरली दिखे। इस पूरे रोड में जो खड़ा है वो मैं ही हूँ। ये देखिए अभी इसकी टेस्टिंग चल रही है और मैं यहाँ से आपको आगे तक लेकर चलूँगा। ये देखिए स्ट्रीट लाइट्स, मैंने लाइट को डिम किया हुआ, आप ये मत समझिएगा कि स्ट्रीट लाइट इतनी कम रोशनी दे रही है, स्ट्रीट लाइट काफ़ी ज़्यादा रोशनी दे रही है, बट मैंने वीडियो में लाइट को थोड़ा सा कम किया हुआ था। अभी भी मैंने कम ही किया हुआ है कि आपको प्रॉपरली दिख पाए, अदरवाइज़ लाइट बहुत ज़्यादा है कैमरे के हिसाब से। तो ये वाला जो लेफ़्ट साइड वाला जो पूरा रास्ता है, यहाँ से आप गुड़गांव की तरफ से दिल्ली की तरफ जा रहे होंगे, और जो राइट वाला रास्ता है उसमें आप दिल्ली की तरफ से जब आएंगे तो गुड़गांव की तरफ जा रहे होंगे। यहाँ से मैं आपको आगे की तरफ भी लेकर चलता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये रैंप ख़त्म हो जाता है एलिवेटेड रास्ते का, और उसके बाद जो है वहाँ पे भी एक बोर्ड लगा हुआ है, वो आप देखिए। यहाँ पे राइट हैंड साइड में आप देखिए, आपको यहाँ पे पेट्रोल पंप भी अब दिखेगा। ये देखिए फंक्शनल पेट्रोल पंप है ये। और यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं
इस जगह पे तो आपको ये बोर्ड भी नज़र आएगा। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। अभी काम चल ही रहा है, लोड टेस्टिंग वेस्टिंग होना है यहाँ पे पब्लिक के लिए खोलने से पहले। बीच में देखें तो आपको हाई टेंशन यहाँ पे वायर्स भी दिखेंगे। देखिए वायर को शिफ्ट करने का काम चल रहा है यहाँ पे। जब वो शिफ्टिंग विफ्टिंग हो जाएगी तो भी मैं आपको दिखाऊंगा। अब मैं आपको इस डायरेक्शन में यहाँ से आगे लेकर चलता हूँ और आगे जो काम चल रहा है और जो लाइटिंग का काम किया हुआ है वो सब कुछ दिखाने वाला है। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, जब तक जोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।